नमस्कार मैं हूँ आपके साथ सोनिय चोहान पंजाब की खबरों में आप सभी का स्वागत है रुक करते हैं खबरों की ओर नवजोद कोर सिद्धू सुखपाल सिंख हैरा और मनप्रीत बादल के खिलाफ कारवाई पर कहा कि किसी को भी जाच से भागना नहीं चाहिए अगर आप सच्चे हैं तो आप अपनी सच्चाई साबित कीजिए लेकिन उनके खिलाफ कारवाई का धंग गलत है किसी को राजनितिक फायदे के लिए इस तरह परिशान करना सही नहीं उन्होंने ये भी कहा कि नवजोद सिंग सिद्धू ने किसी सक्ष को हाथ तक नहीं लगाया लेकिन फिर भी आपसी रंजिश के चलते इतने साल तक केस उलजाये रखा और एक साल की सजा भी हो गई आपके साथ गटबंदन पर उन्होंने कहा कि हाई कमान का हर फैसला मानेंगे इना जड़ी वर्ल्ड कैंसर केर दे हेड्स हैं जदो मैं सीपीएस हल्ट सी ये मेरे नल जुड़े सी गे वर्ल्ड ऑना दे में बहुत सारे कैम्स लवाए हूने ना ने मिनू ऑल इंडिया दा हिड़ बनाया है कैंसर कहता हजे मेरी बिमारी कारण मैं ऑना नु क्या में ओल इंडिया नहीं ट्रावल करना तो उसी मेनू ब्रांड अबैसेडर बना दो ते मैं हजे प्ट्याला नू इस पालिट प्रोजेक्ट लेके अथे अठारा कैम्प लाने हैं हर हलकेज नौ कॉंस्टिंसीज हैं पट्याले दिया मैं कि इत्थे मेरा काम देख लियो फिर इस कामनों सी हॉली हॉली पूरे पंजाब चे फिला दमांगे लुध्याना की अदालत में पेश्री के लिए आएक यूवक पर लोगों ने हमला कर दिया आपको बता दे की हमले के बाद यूवक को पुलिस ने इलाज के लिए सिविल अस्पताल ले गई और एसेच्चो नीरज चौधरी ने बताया कि पीडित चिराग जगूता कोट में तारिक पर गया था उसके खिलाब पहले ही दो मामले दर्ज हैं इसे के दुरान दोनों यूवकों के हाथ तुपे जूडिया लेकर उसे पर हमला कर दिया वहीं पीडिता के बयान के आधार पर पुलिस ने मामला दर्ज करेगी अब देख सकते हैं दो लोगों ने हमला किया तो और हम लोग की हालत हमले में यूवक की हालत गंभीर बताई जा रही है पेशी पर आये यूवक पर हमला किया गया लुद्याना की अदालत में पेशी के लिए एक यूवक पर दो यूवक लोगों ने हमला कर दिया कपूर्थला मौडन जेल में NDPS मामले में बंद कैदी की तब्यत बिगडने पर उसे सीविल अस्पताल इलाज के लिए लाया गया जिसकी इलाज के दुरान उसकी मौत हो गई कैदी की मौत के बाद कोतवाली थाना पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए रखवा दिया है जानकारी के अनुसार NDPS के मामले में कपूर्थला मौडन जेल में बंद कैदी कश्मीर सिंग को सांस लेने में तकलीफ के कारण जेल परशाशन के ओर से सिविल अस्पताल कपूर्थला इलाज के लिए भरती करवाया गया था जहां डॉक्टर नवदीब कोर ने हालत नाजुक देखते हुए अमरिस सर मेडिकल कॉलेज रेफर कर दिया लेकिन मेडिकल कॉलेज ले जाने से पहले ही अमिरजनसी वोर्ड में कैदी कश्मीर सिंग की मौत हो गई उक्त कैदी की मौत के बाद सिविल अस्पताल पहुँचे परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है फगवाड़ा से पूर्व आप नेता पर जानलेवा हमला होने का मामला सामने आया है बता दे की बंगारोड पर हतियार बंद यूवकों ने पूर्व आप नेता इंदरजी तखल्यान पर जानलेवा हमला कर दिया हमले में इंदर जित खल्यान गंभीर रूप से घायल हो गए इस हमले के दुरान हवाई फाइरिंग की खबर भी सामने आई है हमले की सूचना मिलने पर DSP जस्परिस सिंग और SHO पलविंदर सिंग पुलिस के पार्टी के साथ हस्पताल पहुंची और घटना की जानकारी ली पुलिस अधिकारी का कहना है कि हमले की जाच की जा रही है और आगे की कारेवाई करी जाएगी और दोशी कौन है इसके बाद हमला दर्ज मामला कर कारेवाई की जाएगी सब्सक्राइब सब्सक्राइब पंजाब के भतिन्दा में नशे के खिलाफ कॉंग्रेस ने रोज प्रदर्शन किया प्रदर्शन की अगवाई अमनिंदर सिंग राजा वंडिंग और पंजाब विधान सभा में विरूधी पक्ष के नेता प्रताप सिंग ने की गई वहीं नशे के मुद्दे को लेकर पंजाब सरकार को बुरी तरह घेरा नशे के मुद्दे पर कॉंग्रेस ने पंजाब इधान सभा स्पेशल शेशन बुलाए जाने की मांग रखी कॉंग्रेसी लीडरों ने कहा कि पूरी पंजाब कॉंग्रेस को चाहे जिल में भेज दे लेकिन पंजाब से नशाब बंद कर दो विडान सबादा जी रहते हैं चार पंजे दिन दी चर्चा होए है नशे दे मुद्दे तो अड़े अफसर ते तुसी बैठके हो मुद्दे दे लिखो ते फिर असी पंजाब जो किमे नशाब पंजाब नो कर सकते हैं और ते अपा गौर फरमाईए इस नशे दे मुद्दे ते इस लाइन ओर्डर दे मुद्दे ते किसे परकार दी आज तक कोई चर्चा नहीं है सरकारां बंदियां जा रही हैं ओंदियां जांदियां जांदियां रही हैं लेकिन चिट्टा वद्दा जा रहे हैं मामा दे पुत उर जाना मर दे जा रहे हैं इरे बारे किसे दा त् नरंतर नशे दे खलाफ पेना हड़ पीड़तां दे आससे ते नशे दे खलाफ आज जैसी तरनला है सी हंड़र परसंट चौवीदा अगाज भी है और असी इसे स्पीड़ना नरंतर साड़ा है जड़ा अगाज है जारी रहेगा और मैंनू पूरन अमीद है कि पारलेमिन दे संघ्रूर जिले के दूरे में गंचम को लेकर प्रदर्शन किया गंचाश्टकारों ने सरकार के खिलाफ रूष जताया इस मोठे पर किसानों ने कहा कि वे वही किसान हैं जिनको लेकर पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान चुनाओं से पहले उनका हक दिलाने की बात कर रहे थे और उनको बकाया पैसे नहीं मिल रही जिसके चलते उन्होंने विरूद परदशन करना पड़ रहा है इस मौके पर काफी संख्या में किसानों ने पुलिस को गिरफ्त में ले लिया माफ कीजेगा कि किसानों को पुलिस ने गिरफ्त में ले लिया सब्सक्राइब करता पर मुड़के ने किसाना दी सार नहीं लई असी बेच्चे होए घंडिया पेमटा मांग देया सोड़ा क्रोड रुपिया था मिलक नहीं रहे था तिन्न क्रोड स्टेट सरकार दभी बठी या बतादे की संगरूर की ये तस्विरें हैं जहां पर किसानों ने गन्ने की बकाया रुक्म को लेकर धरना प्रदर्शन किया गन्ना काश्त कारों ने सरकार के खिलाफ रुश जताया इस मौके पर किसानों ने कहा कि वह वही खिसान है जिसको लेकर पंचाब के मुख्या मंतरी भगवन तमान चुनाओं से पहले उनका हक दिलाने की बात कर रहे थे और उनके बकाया पैसे नहीं मिल रहे जिसके चलते उन्होंने विरोध परदर्शन किया इस मौके पर काफी संख्या में किसानों को पुलिस ने अपनी गिरफ्त में ले लिया खबर जालंदर से है जहां मननत अस्पताल के मालिक डॉक्टर ललित ककड के बेटे पर गुंटागर्दी और मारपीट के गंभीर आरोप लगे हैं मामले की जानकारी देते हुए कपड़ा व्यपारी हरदीप मकड ने आरोप लगाया कि मननत अस्पताल के मालिक का बेटा दो गाड़ियों में अपने साथियों के साथ आया और तेजधार हतियार से हमला कर दिया वहीं इस घतना की सिसिटीवे फुटेज बे सामने आई है पिडित ने बताया कि 23 सितंबर को वो एक पार्टी में गए थे जहां उसके कजन भाई प्रियम चावला की इशान ककड के साथ लडाई हुई थी उसके पिता ने बात खत्म कर राजवी नामा करा दिया था लेकिन बीती रात हमारे साथ रंजिश निकालने की कोशिश की गई आके मिरते अटैक कीता पिठ पिछे जिना दे विच शामिल सी इशान ककड दिवंच चोपड़ा एंड उना देनाल होर साथ ताड़ जने सी ते इना ने एक आल शुरू हुई सी की जी तई तरी एक अपा पाटी दे गेवे सी जिदे विच प्रियम चावला मेरा कजन है जी को दी लड़ाई हुई सी कि में इशान ककड देनाल साधी गलती सिरफ एसी कि अपा अधे नाल खड़े सी ते उनना ने साड़नाल खुंदक कड़ें दी कोशिश किती राजी नामा हूं तो बाद एस टैप चुक्या उननाने मेरे फादर देनाल इशान ककड मनत हॉस्पिटल जिनादा हैगा उननाने मेरे फादर नुए भी गल किती सी कि सर गल सारी खतम है उनको लिए फिर भी उननाने बदमाश बुला के साड़ते अटैक किता है मेरे फादर थे भी अटैक किता हुश्यारपूर से 15 किलोमेटर दूर मेगोवाल गंजया में आकाली नेता और दो बा के सरपंच सुर्जीत सिंघ अंखी की गोली मार कर हत्या कर दे गई जानकारी के अनुसार मोटर साइकल सवार दो अग्यात लोगों ने उन पर घात लगा कर हमला किया उनके शरीर में तीन गोलिया मारे गई जिससे उनकी मौत हो गई बता दे कि वो दो बार गाउं के कि अधिया थे श्रूप अधिया के पाजी होना दे सर्पाइशाब दे साथे शब्चे ऐसा भूटी चल लिया बच्चे लिए तक गटी ने बच्चे है थे दोरा ही वे दे पता लगे उस्से में घटी-घटी ते मैं दुकाना दे पहुंचा जिते एक काम होया से का ओड़ी प पाकी एड़े दुकान दा देके वो उत्य मुझू से दो पूर्सारी मुझू से उस टैम ते जो दो पाड़ी राकिया है उस टैम तो मेनों कोई इंदाचा नी से गा उस टैम मेरे नाल उना दे दो पती जे से गे उनाल मेरे बेठे ते मैं गड़ी ड्राइब कर दबया से गा होश्यारपूर दसुहा मार्ग पर गाउं बसी नों के पास मुख्या सड़क पर स्थित भारत पेट्रोलियम के एस बडवाल फिलिंग स्टेशन पर उस वक्त हंगामा मच गया जब पंप के एक करमचारी ने पंप पर बने बाथरूम में एक महिला का वीडियो बनाना शुरू कर दिया जब महिला को इसका पता चला तो उसने तुरंट एक्शन लिया और युवक का मोबाइल फोन छील ल लोगों ने पंप करमी को पेड़ से बान दिया और उसका मूँ काला कर दिया और पुलिस ने युवक को मोके से गिरफतार कर लिया है और महिला के बयान के अधार पर आगे की कारेवाई की जाएगी जो बयान देया और युवक कारेवाई की जाएगी की कारवाई कर रहे हो जे फादर तुसका लड़की जो ब्यांद होगी हो सामकारी होगी मैंने डेली जरह जिद्धा पहले वाश्रूम जानी है ना कैसे नॉर्मल वैसे ही कैसी एथे पहले मुंड़ाग पेट्रॉल पंते कम करता दीप आया ना भी हुने ही में ने पता चल अधा तो मैं वाश्रूम जा गई है मैं वाश्रूम भी गा लिया बट मेरी एकदम इन ने उपर बहिए के ने फोन रखिया है जदा मैं फोन देखता है वीडियो दे ने चामरा ओन सिगा तो और बेच वीडियो रिकॉर्ड होई गा यगा ते फोन गरा तुसे दा दो खोया वाश्रूम जो एड़ी पी आया है सी कैमरा ओन सी एरोप्लेन मोड दे लगा है सी तब मैं एड़ी जिदे उठाया था कैमरा ओन सी वीडियो चाल रही सिए फोन हो देखता है यहां जी में चक के लिए इसी कम की करदा पंपते करदे कम करदा पता जी कुछता में निए पता नहीं केडियें केडियें हम नहीं यहां जिसके बाद उसे गिरफतार कर सेंटर जेल भेज दिया गया सजा काटने के बाद ही कैदी की मौत हो गई वहीं मृतक कैदी की परिवार ने परशाशन पर आरोप लगाते हुए कहा कि हमारा लड़का निर्दोश था जिसे पांच कीलो के अवैद पर्चे में शामिल किया ग परिजनों का कहना है कि आरोपियों को जादर अधिक्तम सजा दी जाए और परिवार को न्याय दिया जाए बता दे की पटियाला में जेल में सजा काट रहे कैदी की मौत हो गई आपको बता दे की सेंटर जेल में कैदी सजा काट रहा था और कैदी के परिवार वालों ने धरना प्रदर्शन किया पुलिस ने हमारे लड़के पर नाजायज पर चाटा है जिसके बाद उसे गिरफता परिवार कर सेंटर जेल भेज दिया गया सजा काटने के 6 दिन बाद ही कैदी की मौत हो गई मृत कैदी के परिवार ने परशाशन पर आरोप लगाती हुए कहा कि हमारा लड़का निर्दोश था जिसे 5 किलो के अवैद परचे में शामिल किया गया था अवैद परचे काटने वाले सीडिकेट के करमचारी बलतेज सिंग ने पुलिस पर आप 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 अब आप खड़ीए जी सेंग और सेंगे नहीं जैज हुई है उन्याम तो नहीं जान पूझी का साटा कम करें लिजय हुई है पुले तर्च करके कर दन सश्याइज नहीं सब्सक्राइब किलावर्णत कर वाया जालंदर में एक वीडियो शोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है जिसमें एक लड़की ने जालंदर के एक थाना प्रभारी के गाड़ी पर बैठ कर वीडियो बनाया और उस पर पंजाबी गाना लगा दिया वीडियो वाइरल होते ही जालंदर पुलिस की ट्रॉलिंग शुरू हो गई बताया जा रहा है कि ये गाड़ी थाना डिवीजन 4 के ऐसे चुकी है जालंदर कमिशनरेट डिसीपी डॉक्टर अंकुर गुपता ने बताया कि इस वीडियो में थाना डिवीजन 4 के थाना प्रभारी आलोक कुमार को दोशी पाते हुए उसे लाइन हाजिर कर दिया गया है बाकी मामले की जाच की जा रही है जी जी मैं तुसी आपने बोला कि एक वीडियो कल हमारे पास आई थी इस शाम की घटना है जह हमारे पास एक वीडियो आई तो उस पर इमरिएटली कारवई करते हुए जो ऐसे चुचार है उनको ट्रांसवर करके पुलिस एम बेही जिया गया उस मामले में उनकी गलती पा की जारी है कि मैं अभी वो देख रहे हैं जी वो क्या सारा कौन लड़की है उसकी एंटिसेडेंट्स हम चेक कर रहे हैं और कि सलात में वो वीडियो बनाईगी कैसे बनी वो हम वेरिफाई कर रहे हैं बड प्रिलिमिनरी यही पता चला है कि वो ऐसे चो साब की गाड़ी थी इसे चो चार नंबर की अधिया तरके नी रहना बस में क्या आते आया ख्यार रखिया आवदा जलो भी आपी चल पेशियक तरी तेरे कट दी साबी साली होडी कटो कट नी थाना चंतरगत आते ही शहीद बाबा दीप सिंग नगर में एक व्यक्तिक अशव मिलने से पूरे इलाके में संसनी फैल गई मृत की पहचान बीर सिंग निवासे सुंदर नगर के रूप में हुई सूशना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुँची वहीं एसाइ मंजीत राम ने बताया कि मृत का 25 तारिक से घर से लापता था पुलिस शव को कबजे में लेकर सिविल अस्पताल में पॉसमाटम के लिए भेज दिया गया है वहीं साथ ही उन्होंने कहा कि पीडित परिवार के बयानों के आधार पर आगे की कारेवाई की जाएगी ते ते तेन चार दिन हो गया है कि उन्हीं मैं करें कि दूर चल गया होगा ते मैं नंदा भारम जी कम करने गया सी का राधा कम सी का ते उत वाद कीनलीदा उत शाम ते टैम चे फून है ते उत वाद उन्हें ने कि के ता यह मैं करते हैं ते तो इटेंशन न लए और मैं कर्दी मेरी निवू गालक रादे दे तो इतर श्वेरे जाके गालक रादूगा ते उत वाद में आही थे वाख़ा इसाहें नी ते बलवंत संग दा बेटा वीरू से लग जो के सुंदर सब्सक्राइब दे लग्रक राद दे समने प्लाट खाली ओधे कि चानों आगया मुंडियां दे नाल किते इते श्राग दाजी सी उते को गलासी वी के पई है गिये ते प्लाट खाली है तो प्लाट दे विचे डड़ बाडी डिगी पही है इस सवेरे हुने ही मैंनों पता लग गया इते बाबा जी गुर्दवारा साथ ते गरंथी साथ ने फोन की ता भी एदा डेड़ बाड़ी पही है कि मैं आगे चेक कीता है जी ते फिर कार दिया नो मनू पता चांक लाग दिया बता भी यह प्रवार एक नादा बेटा ही है यह नमब आठी लंदर आज डूट प्रवड़ी देचनाक ते कराई यह उदे वार से मिल गया इस मुड़े दा नाइड़ी के पनी जथ हो यह इदा ना है का जी पने बीर सेंग सानो बल्वान सेंग इस सुंदर नगा दे रहन आड़ा उदे वार से मोके ते पहुंच गया फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही जादा खबरों के लिए बने रही हमारे साथ नमस्कार